दोस्तों, आज मैं आपको वो चीज़ बताने जा रहा हूँ ना कि आज आप, आपने अगर ये पूरा वीडियो देख लिया तो आज के बाद आप खुद तो पैसा लगाओगे इस शेयर मार्केट में, आप अपने बच्चों को भी बताओगे कि बेटे शेयर मार्केट में पैसा ज़रूर लगाना। मेरा मतलब शेयर मार्केट से नहीं है, मेरा मतलब इन्वेस्ट करने से है। आप खुद आप लगाओगे, खुद इन्वेस्ट करोगे और अपने बच्चों को भी बताओगे, ठीक है। पहले हम बात कर लेते हैं कि मैंने वैसे पहले कई बार बात कर चुका हूँ इस चीज़ के बारे में कि शेयर मार्केट क्या है, ठीक है, कई बार बता चुका हूँ। आज मैं और बताऊँगा आपको, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि मैंने जो बताया है एनफ है, क्योंकि मैं खुद इतना नहीं जानता, ठीक है, और मैं क्या कोई नहीं जानता, किसी भी चीज़ का कोई भी एक्सपर्ट नहीं होता, ठीक है। हम रोज़ सीखते हैं और ज़िंदगी भर सीखते हैं, और हमें सीखना चाहिए रोज़ और सीखते रहना चाहिए रोज़। वही लोग आगे बढ़ते हैं जो ज़िंदगी भर तक लाइफ टाइम सीखते हैं, ठीक है। उन लोगों को देखो जिनके घर में बड़ी-बड़ी लाइब्रेरीज़ हैं, बड़ी-बड़ी बुक्स रखी हुई हैं। क्यों रखी हुई हैं? दिखाने के लिए नहीं, सीखने के लिए, सीखने के लिए रखी हुई हैं। वो लर्निंग करते हैं और उसके बाद अर्निंग करते हैं, ठीक है। तो मैं आज आपको दिखाने जा रहा हूँ शेयर मार्केट का एक ऐसा सच जिससे आप आज तक वाकिफ़ नहीं हो। आपको जो डर लगता है ना, आपको क्या, जो हमारी सोसाइटी में हमारे मामा फूफा चाची चाचा बोलते हैं यार शेयर मार्केट में पैसा मत लगाइयो डूब जाएगा, उसके इतने डूब गए, उसके इतने डूब गए। भाई मेरा तो आज तक एक भी नहीं, मतलब मैंने आज तक जो भी इन्वेस्ट किया मेरा तो एक भी रुपया नहीं गया। पता नहीं कैसे डूब जाते लोगों के, क्योंकि पता है वो गैम्बलिंग करते हैं और शेयर मार्केट एक गैम्बलिंग नहीं है। आप अगर इसको गैम्बलिंग की तरह यूज़ करोगे तो डूबोगे। शेयर मार्केट एक गैम्बलिंग नहीं, गैम्बलिंग नहीं है, ये एक बिजनेस है, बिजनेस, ठीक है। तो मैं आपको स्क्रीन पर ले चलता हूँ और वहाँ पर आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, ठीक है। ये आप जो स्क्रीन पर देख रहे हो, ये चार्ट देख रहे हो, ये किसका चार्ट है? आप कहोगे कि ये शेयर मार्केट की किसी कंपनी का चार्ट है। आप कहोगे कि किसी शेयर मार्केट की, शेयर मार्केट की किसी कंपनी का चार्ट है, लेकिन असली बात तो ये है कि ये शेयर मार्केट की किसी कंपनी का चार्ट नहीं है। ये ओनली मैं बोलूँ अगर इसको कि ये हमारे भारत की जो इकोनॉमी है ना उसका चार्ट है, तो आपको एक परसेंट भी डाउट नहीं होना चाहिए। अभी दिखाता हूँ आपको, एक मिनट। ये देखो आप क्या देख रहे हो स्क्रीन पे, बी एस ई सेंसेक्स। मैंने आपको पिछले वीडियो में एक बार बता चुका हूँ मैं, हमारे मार्क इंडिया, इंडिया में दो बहुत बड़े इंडेक्स हैं, एक तो निफ्टी है और एक सेंसेक्स है। निफ्टी को एन एस ई कहते हैं और सेंसेक्स को बी एस ई कहते हैं। निफ्टी में 50 कंपनी लिस्टेड, लिस्टेड हैं, टॉप 50 कंपनी, टॉप 50 कंपनी है निफ्टी में, और बी एस ई में टॉप 30, 30 कंपनी है टॉप 30, ठीक है। और ये टॉप 50 कंपनी और टॉप 30 कंपनी क्यों होती हैं? क्योंकि ये हमारे देश में जैसे कि साढ़े चार, पाँच हज़ार के करीब कंपनी लिस्टेड है शेयर मार्केट में। अब सबके कंपनी के तो इंडेक्स को देखेंगे नहीं कि कौन सी कंपनी का शेयर गिरा, कौन सी कंपनी का शेयर बढ़ा, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, टॉप फिफ्टी कंपनी का एक इंडेक्स बना रखा है उन्होंने निफ्टी में, ठीक है। उसमें पचास कंपनियाँ रखते हैं ये। जो कंपनी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करती है उसको अलग कर दिया था, निकाल देता है, फिर अच्छा परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस नहीं करती है उसको ले, जो करती है अच्छा उसको ले लिया था, ठीक है। ऐसे सेंसेक्स में टॉप थर्टी कंपनी है, इसमें तीस कंपनियाँ रहती हैं जो अच्छा परफॉर्मेंस करती हैं वही, ठीक है। अब आपको इंडेक्स क्या है, इंडेक्स का मतलब होता है, देखो थोड़ा आपको बोरिंग सा लगेगा लेकिन समझ लो बहुत काम की चीज़ है भाई। आपके पास मान लीजिए आप छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, मान लीजिए कहीं पर पांच बंदे काम कर रहे हैं और उस ग्रुप का एक लीडर बना दिया हमने, ठीक है, एक लीडर बना दिया और और हमें उस ग्रुप के बन, उस ग्रुप ने काम कैसा किया अगर ये चीज़ जाननी है तो हम उसको, हम किसको पूछेंगे, उस ग्रुप के लीडर से पूछेंगे, वही बता सकता है। और हम ऐसा तो नहीं है कि उस बंद, उस ग्रुप के हर एक बंदे से पाँच पाँच, जो पाँच बंदे हैं हर एक से पूछते फिरेंगे, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। तो ये समझो एक इंडेक्स है, ये एक लीडर है पाँच पचास कंपनियों का, ठीक है। ये तो टॉप थर्टी कंपनी होती है इसमें बीएसई में, और निफ्टी में होती, होती है टॉप फिफ्टी कंपनी। तो हम उन्हीं के इंडेक्स को देख लेते हैं, उससे पता चल जाता है कि शेयर मार्केट की जो कंपनियां और हैं वो कैसा परफॉर्म कर रही हैं, ठीक है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ B S E, B S E Sensex है ये, ठीक है। कितना है आज की डेट में, पचास हज़ार दो सौ नौ रुपये, ठीक है। आज भी देखो one point two seven percent बढ़ गया है ये। जब ये इंडेक्स बना था पाँच सौ इकसठ रुपये से शुरू हुआ था उन्नीस सौ छियासी में, तीन जनवरी उन्नीस सौ छियासी में। अब आप देख रहे हो इसको कि ये आज अब तक, अब तक ऊपर गया हुआ है, अब तक ऊपर गया है। और क्या लगता है आपको, क्या ये ऊपर नहीं जाएगा? भाई ये क्या है, ये इंडेक्स है। किस चीज़ का इंडेक्स है ये? जो आ, इंडिया में जो कंपनी है उनका इंडेक्स है ये। और कंपनी है, कंपनी क्या है, कंपनी से ही तो हमारे देश की इकोनॉमी है यार। जीडीपी क्या होती है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। अपने देश में घरेलू सकल, सकल घरेलू उत्पाद, अपने देश में अगर कंपनियां नहीं होंगी, प्रोडक्ट नहीं बनेगा तो जीडीपी कहाँ से बढ़ेगी? तो उसी जीडीपी को इंडेक्स करने, नापने का एक तरह का आप कह सकते हो कि ये एक इंडेक्स है, ठीक है। अभी आप पिछले साल देखो, पिछले साल इस जगह पे लॉकडाउन लगा था तो सारी कंपनियां सब कुछ संपूर्ण लॉकडाउन हो गया था, तो सब कुछ बंद हो गया था, जीडीपी गिर गई थी। क्यों गिर गई थी? क्योंकि कंपनियां, कंपनियों ने प्रोडक्ट बनाना बंद कर दिए थे, बिजनेस ठप हो गया था, सब कुछ हो गया था ना। तो देखो कितना आ गया था इंडेक्स, ये कितना आ गया था, ये लास्ट पॉइंट दिखा देखते हैं इसका, सत्ताईस हज़ार के लगभग होगा ये, देखो तीस और डाउन भी है इससे, सत्ताईस हज़ार पाँच सौ नब्बे, ठीक है। तो भाई आप शेयर मार्केट में पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो तो आप बिजनेस में पैसा कर रहे हो, देश की इकोनॉमी में पैसा कर रहे हो, देश की इकोनॉमी है ये शेयर मार्केट। अब आया समझ में आपके, ये क्या है, देश की जीडीपी है, ठीक है। भाई देश में जब तक कंपनियां नहीं चलेंगी, जब तक कंपनियां नहीं चलेंगी तो प्रोडक्ट नहीं बनेगा, प्रोडक्ट नहीं बनेगा तो पैसा कहाँ से आएगा भाई?
जितना, जिस देश की जीडीपी जितना ज़्यादा होगी उस कम, उस देश की प्रगति उतनी ही ज़्यादा हो रही होगी, ठीक है। जीडीपी क्यों कहते हैं कि जीडीपी गिर गई, जीडीपी गिर रही है, जीडीपी गिर रही है, क्यों? जब से देखो मैं थोड़ा आउट जाना चाहूँगा, जब से 2014 से पता नहीं कब से ये बीजेपी की गवर्नमेंट आई हुई है, तब से जीडीपी गिरती आ रही है। क्यों गिरती आ रही है? क्योंकि इस सरकार में कुछ ऐसी सिचुएशंस आ जाती हैं, कभी लॉकडाउन लग गया, ठीक है, कभी जीएसटी बढ़ा दिया, तो इसकी वजह से क्या है, कंपनियों के ऊपर इफेक्ट पड़ता है। जीडीपी प्रोडक्ट जो बन रहे हैं उनमें इफेक्ट पड़ता है। कुछ कंपनियां बंद हो गई, ठीक है, कुछ कंपनियां बेचारी कम प्रोडक्ट बना रही हैं, ठीक है, ऐसे करके तो जीडीपी गिरती आ रही है, ठीक है, लेकिन चल तब भी रही है, ठीक है, ऐसा नहीं कि सब कुछ बंद हो गया। तो ये क्या है, ये एक देश की इकोनॉमी है भाई, देश की इकोनॉमी पे, इकोनॉमी पे पैसा लगा रहे हो, कंट्री की इकोनॉमी है ये, ठीक है, आप उस इकोनॉमी में पैसा लगा रहे हो, बस आपको थोड़ा सा अच्छे से एनालिसिस करके देखना है, ठीक है। अब देखो, सिखाने के लिए बहुत कुछ है यार, सीखने के लिए और सिखाने के लिए बहुत कुछ है। आप जब तक लर्निंग नहीं करोगे तब तक कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। अब मैं आपसे बोलूं कि आपका पैसा शेयर मार्केट में लगाया जा रहा है, ये बिल्कुल सच है। अभी जो मैंने बोला आपका पैसा शेयर मार्केट में लगाया जा रहा है, मेरे को आप ये बता दो कि किस बंदे का पैसा ऐसा इस देश में कौन सा बंदा है जो शेयर मार्केट में पैसा इन्वेस्ट नहीं करता? आप नहीं करते? अच्छा चलो ठीक है, आप करते हो, आपके पापा मना करते हैं? पापा मना करते होंगे ना, आपके पापा से पूछना क्या उन्होंने पैसा इन्वेस्ट नहीं किया? किया है। देखो आपने किया, आपके पापा ने किया, हर हर वो आदमी जो इस देश में है, ठीक है, जिसका अकाउंट है, वो शेयर मार्केट में पैसा इन्वेस्ट कर रहा है। अकाउंट किसी भी बैंक में हो, वो इस शेयर मार्केट में पैसा इन्वेस्ट कर रहा है। बस कैसे कर रहा है वो? इनडायरेक्टली। आप नहीं कर रहे हो, आपसे पैसा लेकर के आपके पैसे को शेयर मार्केट में लगाया जा रहा है और उससे प्रॉफिट कमाया जा रहा है, और आपको बस थोड़ा सा पैसा दिया जा रहा है, थोड़ा सा, और आप उसी में खुश हो, ठीक है। लेकिन मैं जब बोलता हूँ आप सीखो, लर्निंग करो, बहुत सारी चीज़ें सीखने को, तो आपको समझ में नहीं आता होगा शायद, है ना। अकाउंट में पैसा रखते हो, अकाउंट में पैसा रखते हो ना बैंक में, कितना ब्याज देता है वो आपको? एफडी कराते हो, छः सात परसेंट की ब्याज मिलती है बस ईयर में। वो आपको देखो एक मिनट, वो स्क्रीन स्क्रीन बंद हो गई यार, एक मिनट सॉरी। देखो बैंक में हम सब लोग पैसा रखते हैं, सब लोग पैसा रखते हैं, ठीक है। किसी का सेविंग अकाउंट होता है, कोई एफडी करा देता है, ठीक है। सेविंग अकाउंट में कुछ इंटरेस्ट नहीं मिलती मेरे हिसाब से, एक दो परसेंट कुछ मिल जाती होगी तो मिल जाती होगी, ठीक है। एफडी करा देते हैं बंदे जो ज़्यादा समझदार होते हैं, एफडी करा दी।
बोल देते हैं एफडी करा दे भाई, पैसा आता रहेगा, इंटरेस्ट मिलती है, सात परसेंट की ब्याज मिल जाती है, ठीक है। अब आपका पैसा बैंक में रखा हुआ है, आपने कभी सोचा है बैंक को क्या प्रॉफिट होता है आपके पैसे से? आपके पैसे की वो हिफाजत करती है, आपके पैसे की रखवाली करती है, ठीक है। और जब आपको ज़रूरत होती है तब आपको पैसा दे भी देती है, उसको क्या प्रॉफिट है मैं बताता हूँ आपको। बैंक दो तरीके से पैसा कमाती है, एक मेन दो तरीके हैं, ठीक है। मेन एक तो देखो बैंक का पैसा कमाने का फार्मूला क्या है, बैंक है ये, ठीक है, दो, दो तरीके हैं इसके पैसा कमाने के। एक तो देती है वो लोन, किसी को भी लोन दे दिया, गोल्ड लोन दे दिया, ठीक है, और व्हीकल लोन दे दिया, ठीक है, होम लोन दे दिया। और एक, एक तो तरीका हो गया ये, इसका लोन दे दिया इंटरेस्ट पे, उससे पैसा कमा रही है, ठीक है। और दूसरा तरीका होता है इनका ये शेयर मार्केट, ये शेयर मार्केट में पैसा इन्वेस्ट करते हैं, आपके पैसे को ले जा करके आपसे पैसा लेते हैं और आपके पैसे को शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं। और आप यकीन नहीं मानोगे, एक एक साल में ये तीस तीस चालीस चालीस पचास पचास परसेंट का मुनाफा कमाते हैं ये एक एक साल में, ठीक है। और आपको क्या मिलता है देखने को, एक साल में कितना प्रॉफिट मिलता है दोस्तों आपको? सात परसेंट। बहुत खुश होते हो आप, है ना, बहुत खुश होते हो। अरे आपने बोला कि हमने एफडी करा दी है सात परसेंट की, आ, हमें इंटरेस्ट आ रही है और आप बहुत खुश हो रहे हो, हमने एफडी करा रखी है। खुश तो इसलिए हो रहे हो कि आदमी को नॉलेज नहीं है, जितना मिल जाए उतना ही काफ़ी है, है ना। अरे कुछ हम क्यों ऐसा, ऐसा क्यों नहीं करते आप कि खुद ही लर्निंग करें। आपने एजुकेशन में बीस साल पच्चीस साल निकाल देते हो ना, क्या मिलता है उसको करने के बाद? जॉब लेने जाओगे ना, आपको फ्रेशर बोल दिया जाता है। फ्रेशर बीस बीस दस दस लाख रुपए खर्च करते हैं लोग बाग। किसने एम बी ए कर ली, किसने सी ए कर ली, किसने बी बी ए कर ली, किसने बी टेक कर ली, दस दस लाख रुपए खर्च कर देते हैं, ठीक है। और साल टाइम देखो, एम बी ए की उसने शुरू से अब तक बीस पच्चीस साल भी ख़त्म कर दी और दस बारह लाख पंद्रह लाख रुपए, रुपए भी खर्च कर दिए। मैं कहता हूँ आपको आज, मैं आपको आज कहता हूँ गारंटी के साथ, आपने बीस साल खर्च कर दिए ना, आप केवल, केवल इस, इसको सीखने में लर्निंग कर लो बस, आपको केवल दो साल तो बहुत हो गए, एक साल, केवल एक साल आप इसमें लगा दोगे ना, एक साल बाद आप ये कहोगे कि यार हमने आज तक कुछ नहीं सीखा, कुछ भी पढ़ा सब बेकार। मैं देखो एक मिनट, मैं पढ़ाई के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, हमारा देश का एजुकेशन सिस्टम ख़राब है, हमारे देश का एजुकेशन सिस्टम ख़राब है। हाँ, इंग्ल-, अंग्रेज़ों के आने से पहले का जो सिस्टम था वो बहुत अच्छा था। अरे आप एक बात सोचो यार, हम सब लोग फाइनेंशियली फ्री होना चाहते हैं, हम इतना पैसा कमाना चाहते हैं कि हम फाइनेंशियली फ्री हो जाएं, लेकिन क्या हो पाते हैं? नहीं। क्यों नहीं हो पाते? क्योंकि हमारे देश में जो लोग पढ़ा रहे होते हैं वो खुद ही फाइनेंशियल फ्रीडम नहीं होते हैं बेचारों को, उनको खुद ही नहीं होती है। वो खुद ही रूरल एरिया में चले जाओ, सात हज़ार सात हज़ार, दस हज़ार, नौ, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बेचारे पंद्रह हज़ार, दस दस हज़ार रुपये में टीचिंग कर रहे होते हैं, वो खुद ही स्ट्रगल कर रहे होते हैं, वो क्या फाइनेंशियल फ्रीडम प्रोवाइड कराएंगे आपको। मार्केट में बहुत सारी बुक्स अवेलेबल हैं, कितने कोर्सेज चल रहे हैं, यूट्यूब पे, गूगल पे कितनी नॉलेज भरी पड़ी हुई है, भरी पड़ी हुई नॉलेज कहीं से ले लो, लेकिन ले लो, एक साल लगा दो बस, एक साल मेरे कहने पे लगा दो, कुछ भी समझ के अपना दोस्त भाई कुछ भी समझ लो, कैसे भी समझ लो, लगा दो बस एक साल। एक साल बाद आप ऐसे हो जाओगे कि आपके, आप खुद कहोगे कि हमने अब तक कुछ नहीं सीखा, लेकिन अब इस एक साल में बहुत कुछ सीख लिया, ठीक है। तो आप क्यों नहीं ऐसा करते कि आप अपना पैसा खुद शेयर मार्केट में लगाओ, खुद स्टॉक खरीदो, क्यों नहीं करते ऐसा? आपका पैसा कोई और लगा रहा है, आपके पैसे से प्रॉफिट कमा रहा है बंदा, आप उसमें अच्छे हो, खुश हो, आप उसमें खुश हो रहे हो। एफडी में आप दे, एफडी में आप कर देते हो एफडी, उसमें कितना मिल जाता है आपको? सात परसेंट का ब्याज। पता है इस महीने होलसेल रिटेल की जो, होलसेल रिटेल की जो वो है, महंगाई दर है, पता है कितनी है? दस परसेंट से ऊपर निकल गई है, दस परसेंट से ऊपर। मैंने आपको बता रखा है महंगाई सात परसेंट, सात परसेंट की दर से हर साल बढ़ती है महंगाई। और बैंक आपको एफडी में कराओगे तब कितना मिलेगी? सात परसेंट की ब्याज। क्या दे रहा है? कुछ नहीं दे रहा, ठीक है। अब दूसरी बात, सात परसेंट की ब्याज से महंगाई बढ़ती है। पेट्रोल डीजल कितने बढ़ गए हैं? पेट्रोल डीजल और एलपीजी, क्या लगा आपको पेट्रोल डीजल बढ़ा है? केवल पेट्रोल डीजल ही बढ़ा है? पेट्रोल डीजल ही नहीं बढ़ा दोस्तों, बहुत सारी चीज़ें बढ़ जाती हैं। एक बात याद रखना, जब पेट्रोल बढ़ती है ना तो बहुत सारी चीज़ें बढ़ जाती हैं, क्योंकि पेट्रोल भारी व्हीकल्स में पड़ती है ना, वो तो छोटे में भी पड़ती है, बड़े बड़े ट्रक्स, ठीक है, बड़े बड़े कंटेनर वगैरह जो होते हैं, बड़ी बड़ी कंपनियों में लगे होते हैं ना, ये सामान को एक्सपोर्ट करते हैं, बॉम्बे से कैलकाटा और बहुत सारी जगह ले आते हैं। जब बंदा वो उसमें पेट्रोल डीजल डाल रहा है, जब सरकार उसकी पेट्रोल डीजल को बढ़ाती जा रही है, तो उसको वो कहाँ से निकालेगा? वो भी तो अपना रेंट बढ़ाएगा, जो ले आने का एक्सपेंस है उसको, उसका खर्चा भी तो निकालेगा। वो उसको उससे लेगा जिस कंपनी से वो ले जा रहा है। अब कंपनी कहाँ से निकालेगी? वो प्रोडक्ट पे बढ़ाएगी। अब प्रोडक्ट पे बढ़ाएगी, प्रोडक्ट का किसकी उस पर आएगा? जेब पर, हमारे और आपके जेब पर भारी पड़ेगा। महंगाई ऐसे ही बढ़ती है और दिन पर दिन बढ़ रही है, और आप लेकिन अपने पैसे को अपने पास रखे हुए हो, इन्वेस्ट नहीं कर रहे हो। कर भी दिया तो एफडी कर दी, अच्छी बात है, कर दो, लेकिन इन्वेस्ट करो। देखो पैसा कमाना अलग बात होती है, पैसा कमा के देखो पैसा बहुत सारे लोग कमाते हैं लेकिन बचाते बहुत कम है। पैसा कमाता है कोई बंदा, अच्छी बात है, जो बंदे पैसे कमाते हैं अच्छी बात है, पैसा कमाने के बावजूद वो सेविंग करते हैं वो और अच्छी बात है, और सेविंग करने के बाद वो अपने पैसे को इन्वेस्ट कर देते हैं ना, वो जो अपने पैसे को इन्वेस्ट कर देते हैं वो और बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। और इन्वेस्ट करने के बावजूद भी जब वो कंपाउंडिंग करते हैं ना, अपने पैसे को इस जगह पर कंपाउंडिंग करते हैं, ऐसी ऐसी जगह पर इन्वेस्ट करते हैं जहाँ उनको कंपाउंडिंग मिलती है पैसे की, वो सोने पे सुहागा है, सुना ही होगा आपने, सोने पे सुहागा। तो दोस्तों मूर्ख मत बनो, बड़ी बड़ी कंपनियाँ, बड़ी बड़ी इंश्योरेंस कंपनियाँ, एल आई सी है, एच डी एफ सी बीमा, पता नहीं कौन सी कौन सी कंपनियाँ हैं, बहुत सारी बैंकेज हैं। क्या लगता है आपको बैंकों में पैसा रखना सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है, सबसे बड़ी बेवकूफ़ी। पैसे को इस जगह लगाओ जहां आपका पैसा इन्वेस्ट भी रहे, बढ़ता भी रहे। शेयर मार्केट में लगाओ, इन्वेस्ट करो, रियल एस्टेट में लगा दो यार, रियल एस्टेट में लगा दो। मैं शेयर मार्केट नहीं कह रहा, लेकिन अब रियल एस्टेट में लगाने के लिए आपके पास मान लीजिए दस पंद्रह हज़ार रुपये हैं, क्या मिलेगा आपको दस पंद्रह हज़ार रुपये में? क्या खरीद लोगे आप? कितना खरीद लोगे? एक, एक, एक बीघा ज़मीन आएगी, एक खेत खरीद सकते हो भाई? मुझे नहीं लगता इतना आ जाएगा कहीं भी, ठीक है। इसलिए stock market is the best option for investing and gain compounding, ठीक है। अब मैं आपसे कहूँगा, मैं हमेशा आपसे लॉन्ग टर्म की बात करता हूँ। लॉन्ग टर्म में देखो आप, ये आप इसको देखो लॉन्ग टर्म में बी एस ई है ना, देखो एक मिनट एक मिनट, बी एस ई है ना, पचास हज़ार से ऊपर पहुँच गया। कब आया था? उन्नीस सौ छियासी से अब तक, ठीक है, आठ हज़ार आठ सौ सैंतालीस परसेंट का रिटर्न दे चुका है, ठीक है। ये तो बी एस ई है, कंपनियों ने तो पता नहीं कितना कितना रिटर्न दिया, तो ये तो उसका इंडेक्स है। अब आप कहो, मैं आपसे कहूँ, कहता हूँ ना कि बीस साल के लिए केवल कुछ कंपनियों को दस साल, पंद्रह साल, बीस साल तक की होल्ड करो तो आपको बहुत बड़ा टाइम लगता है। लेकिन आप जॉब करते रहोगे, जॉब करते रहोगे, प्राइवेट जॉब या कहीं पर भी कर रहे हो, बहुत अच्छी लगती है ना आपको जॉब, गवर्नमेंट जॉब, सरकारी जॉब और प्राइवेट जॉब, कुछ नहीं रखा है, कुछ भी नहीं रखा। मैं आपको बता दूं, सबसे ज़्यादा टैक्स मिडिल क्लास का आदमी देता है और वो हमें, हम और आप देते हो। बिजनेसमैन कभी नहीं देता, बिजनेसमैन कभी नहीं देता। जहां आप जॉब कर रहे हो ना, जहां आप जॉब कर रहे हो, जिस कंपनी में, बड़ी से बड़ी कंपनियां देख लेना, उतना टैक्स वो कंपनी नहीं देती होगी उतना टैक्स आप दे देते हैं, ठीक है। तो देखो, सीखने और सिखाने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं। आप कहते हो कि यार दस साल कौन होल्ड करेगा, बीस साल कौन होल्ड करेगा, पंद्रह साल कौन होल्ड करेगा। हम आप ही दस साल पंद्रह साल जॉब करते हुए निकाल देते हैं और पता नहीं चल पाता। देखते हैं पंद्रह साल बाद कुछ नहीं बचता। लेकिन आपको इसमें पंद्रह साल होल्ड करने के लिए बोलो तो आपको लगता है कि पता नहीं क्या बोल दिया, ये नहीं हो पाएगा, है ना। आपकी इच्छा है भाई, मेरा काम है सिखाना और सीखना। मैं खुद भी सीख रहा हूँ और मैं चाह रहा हूँ कि मुझसे भी कोई सीख जाए तो अच्छी बात है। दोस्तों कुछ सीख लो, अब तक आपने जो किया छोड़ो उसको, लेकिन अब कुछ कर लो, मौका है, अभी भी टाइम है, अभी भी बहुत टाइम है। आज सीख जाओगे तो आप भी कुछ कर लोगे और अपने बच्चों को भी सिखाओगे। तो ये देश की इकोनॉमी है, ये देश की इकोनॉमी आप देख रहे हो दिन पे दिन बढ़ती जा रही है। ये स्कैम हुआ था एक यहाँ पे, ये स्कैम हुआ था दो हज़ार आठ में, तो क्या हुआ इसके बाद शेयर मार्केट डूब गया, सब कुछ इकोनॉमी डूब गई, देश नहीं चल रहा है, फिर भी उठा, फिर चल रहा है। लॉन्ग टर्म में क्यों बोलते हो होल्ड करने के लिए? अब मान लीजिए आपने यहाँ को इन्वेस्ट किया, यहाँ से थोड़ा सा प्रॉफिट किया, यहाँ मान लीजिए को, कोई दिक्कत हो गई, वहीं आपका पैसा डूब गया, आपने बोला यार हम निकाल लेते हैं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, या फिर तो आपको लॉस हो जाएगा। लॉन्ग टर्म्स के लिए होल्ड करो। देखो लॉकडाउन में लॉकडाउन में यहाँ दिक्कत हुई थी, अब देखो फिर रिकवर कर गया कर गया ना। तो मैं यही बोल रहा हूँ, आपका पैसा कोई और लगा रहा है, इंश्योरेंस करवा लेते हो आप, ठीक है, दस साल बाद बीस साल बाद तीन लाख के आपको आठ लाख छः लाख मिलेंगे, कुछ नहीं देते वो, कुछ भी नहीं देते आपको, ठीक है। इंश्योरेंस करवा लेते हो, हेल्थ इंश्योरेंस हेल्थ इंश्योरेंस ले लेते हो, वो कंपनियां आपके पैसे को इन्वेस्ट कर रही हैं, आपसे पैसा कमा रही हैं, तो क्यों क्यों बेवकूफ़ बन रहे हो? स्मार्ट बनो, स्मार्ट, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही है, और सीखने के लिए बहुत कुछ है, मैं रोज़ सीख रहा हूँ, आप भी सीखो। और दोस्तों प्लीज़ आपका सपोर्ट चाहिए, प्यार दो मेरे को यार, थोड़ा बहुत सब सब्सक्राइब कर दिया करो चैनल को, लाइक करके कमेंट्स करके बता दिया करो, मैं कुछ अच्छा लगता भी है या नहीं लगता है, शेयर कर दिया करो यार वीडियो को, शेयर क्यों नहीं करते हो? दिक्कत ये है ना कि आप देख करके बस चले जाते हो, कितना टाइम लगता है यार, वीडियो को शेयर तो कर दिया करो कम से कम, खुद भी सीखो औरों को सिखाओ, कुछ नहीं होता। मैं आपको एक सिंपल सा रूल बता दूं, अगर आपको आगे बढ़ना है तो आपके आसपास के लोगों को भी साथ लेकर चलना पड़ेगा। अगर आगे बहुत दूर जाना है तो, बहुत दूर जाना है तो आगे बहुत, देखो अगर आपको बहुत दूर जाना है तो लोगों को साथ लेकर चलना पड़ेगा, और बहुत जल्दी जाना है तो अकेले चलो। आपको दूर जाना है जल्दी जाना है तो दोस्तों बड़ी-बड़ी बिजनेस कंपनियां हैं, बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं, वो सबको साथ लेकर चलती हैं ना, खुद भी कमाती हैं और हमें एम्प्लॉय, हम, हम जैसे आप लोगों को जॉब भी देती हैं, देती हैं ना। तो करो कुछ सपोर्ट तो करो यार, कम से कम चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर दिया करो, कमेंट्स करके बता दिया करो कुछ अच्छा लगा भी या नहीं भी लगा। दिक्कत क्या है यार, देख के चले जाते हो आप, वीडियो को शेयर नहीं करते हो, कोई शेयर नहीं करता है, क्या मतलब कुछ समझ में नहीं आता आपके। इतनी मेहनत करता हूँ मैं, मैं ये नहीं कहूँगा आपके लिए करता हूँ, मैं अपने लिए करता हूँ, लेकिन एक चीज़ भी अगर आप मुझसे सीख जाते हो तो मुझे अच्छा लगता है कि मेरे वजह से कोई कुछ सीखा। इसलिए प्लीज़ कमेंट्स करके कुछ बता दिया करो, या मैं कुछ गलत बोलता हूँ उसको बताओ, I don't mind, I never mind. Like करके शेयर ज़रूर कर दिया करो सोशल साइट पे, जहाँ भी आप हो, जहाँ भी आप यूज़ करते हो, जो भी यूज़ करते हो, शेयर कर दिया करो, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे ही हम सीखते रहेंगे, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें हैं सीखने के लिए, बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन आप रोज़ सीखोगे ना तो बहुत कुछ सीख जाओगे। तो लगे रहो ऐसे ही, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, मतलब आप बहुत अच्छा सीखोगे, बहुत अच्छा करोगे। ओके दोस्तों, चलते हैं अगले वीडियो के लिए, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बाय।